ना समोसा ना कचौरी, आज हम बनाएंगे चना दाल और गेहूं के आटे से खस्ता रेसिपी। तो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आप कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं खस्ता रेसिपी बनाना। तो हमने एक कटोरी चना दाल ले ली है, इसको दो घंटे पहले से भिगो के रख दिया था। इसको एक मिक्सी जार में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे मूंगफली के दाने। ये तीन से चार चम्मच है मूंगफली के दाने। इसमें डाल देंगे चार पांच हरी मिर्च। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और चार पांच लहसुन की कलियां डाल देंगे और एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। तो जीरा भी हमने डाल दिया है। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसका एक फाइन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो फाइन सा पेस्ट तैयार हो चुका है और इसको चेक ज़रूर कर लेंगे कि हमारा महीन पिसा है कि नहीं। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए आगे देखते हैं। अब हमने एक बाउल लिया है और इसमें एक कटोरी गेहूं का आटा डाल देंगे और जो पत्तियां रखी हुई हैं ये अजवाइन की पत्तियां हैं, इनको डालने से खस्ता का स्वाद बहुत ही कमाल का लगेगा और बहुत ही बढ़िया खस्ता हमारी बनेगी, बहुत अच्छी खुशबू आएगी खस्ता में। तो इसको भी हम काट कर डाल देंगे। तो हमने अजवाइन की पत्तियां भी काट कर डाल दी हैं। अब इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर और दो चम्मच इसमें डाल देंगे ऑयल। आपको जो तेल आपको पसंद हो वो आप डाल लीजिएगा। तो तेल भी हमने डाल दिया है और जो दाल हमने पीस के रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे और एक सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स ये नाश्ता दस मिनट में तैयार हो जाता है और सारी चीज़ें आपके किचन में मिल जाएंगी और ये नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। तो डो भी हमारा तैयार होने वाला है, इसमें दो चम्मच पानी लगेगा। तो डो भी हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है सॉफ्ट सा। तो चलिए इसकी लोइयां तोड़ लेते हैं। तो इसकी एक बराबर हम लोई तोड़ लेंगे और ध्यान इतना हमको रखना है कि जो हम लोई बनाएंगे तो हमको थोड़ी मोटी ही बेलनी है, ज़्यादा पतली मत बेलिएगा तो कि क्योंकि मोटी जो रोटी बेलेंगे तो उससे हमारा खस्ता बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो इसमें थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, आप सूखा आटा मत लगाइएगा, तेल लगा के इसे रोटी की तरह बेल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही हेल्दी तरीके से आज हमने बनाया है और इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया लगता है और गेहूं से बनी हुई चीज़ें बहुत ही हेल्दी होती हैं। आप मैदा वगैरह की चीज़ें खाने से हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाता है मैदा, इसलिए आप गेहूं का ज़्यादातर इस्तेमाल कीजिए। तो रोटी भी हमारी बिल चुकी है और एक ग्लास लेंगे और गोल गोल शेप में इसको कट कर लेंगे। जैसे हम पूड़ी बनाते हैं इसी तरह से हमें गोल शेप में कट कर लेना है। कोई भी ग्लास ले लीजिए, कटोरी ले लीजिए, उसी से आप काट लीजिए। तो देखिए नाश्ता बिल्कुल हमारा रेडी हो चुका है बनकर तैयार।
तो देखिए कितना बढ़िया बना है, कितना छोटा छोटा शेप बढ़िया बनाया है। आप बड़ा ग्लास भी ले सकते हैं। तो देखिए बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम सारे नाश्ते को बना लेंगे। तो सारा नाश्ता हमारा बन चुका है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की ओर। तो कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है और सारे नाश्ते को डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और खस्ता होने तक इसको भून लेंगे। तो देखिए हमारा नाश्ता बिल्कुल तैयार है, क्रिस्पी करारे खस्ता बनकर तैयार हैं। तो इसको सर्व करेंगे एक प्लेट में। तो देखिए बनकर हमारा तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये नाश्ता 10 मिनट में बनने वाला है। आप सुबह इस नाश्ते को बनाइए और बच्चों के टिफ़िन में पैक कीजिए, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और रोज़ रोज़ वही नाश्ता खा के परेशान हो गए हों तो ये ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए तोड़ के हमने दिखाया कितना क्रिस्पी बना है, ऊपर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट, बहुत ही मज़ेदार बना है। तो आपके परिवार में ये नाश्ता सभी को बहुत पसंद आने वाला है, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। जाइए किचन में और बनाइए और सभी को खिलाइए, सब बहुत खुश होंगे इस नाश्ते को खाकर। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक ट्राई कीजिए, लेकिन सब्सक्राइब ज़रूर करिए और शेयर भी करिए, कमेंट भी करिए। तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते, बाय।